तो आप ये जो इतनी सारी जंक यानी कि रस्टिंग देख रहे हैं ना तो ये सारी निकली है कार के heater core और उसके hose pipe से। तो सोचिए कार के इंटरनल पार्ट्स को कितना डैमेज करती है और यही एक रीज़न रहता है आपकी कार के अंदर heater se garam hawa nahi aane का। इसके अलावा मैं आपको यहाँ पर भी दिखा देता हूँ, देखिए सारा जितने भी पाइप से निकल रहा है ना, ये सारा जंक ये इसी heater core का है। नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में मैं चेंज करूंगा इस गाड़ी के coolant को। दो साल इसको हो गए, नॉर्मली दो साल में आपको coolant को चेंज कर लेना चाहिए। और साथ ही इसकी heater core को भी चेक करेंगे, इसके अंदर कार के अंदर heater की गर्म हवा नहीं आ रही है वो भी चेक करेंगे, उसको भी सही करने की कोशिश करेंगे अगर हो पाएगा तो। और साथ ही मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, अगर आप पुरानी गाड़ी में कभी coolant चेंज कर रहे हैं या फिर आपको कभी उसमें Flush करने की ज़रूरत पड़े तो आप हमेशा ये कोशिश करना कि आप उसमें किसी केमिकल Flush का यूज़ ना करें। रीज़न ये रहता है पुरानी गाड़ी का इंजन ऑलरेडी काफ़ी पुराना हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा वो लोड झेल चुका होता है, तो उसके बाद किसी भी केमिकल का यूज़ करना उस इंजन के लिए सही तो बिल्कुल भी नहीं रहेगा। हो सकता है कि आप सही करने के चक्कर में, आप उसको Flush करने के चक्कर में आप तो अच्छा ही करने की कोशिश कर रहे हैं, तो हो सकता है कि उसमें इंटरनली कोई और डैमेज दे दे, फिर वो आपका खर्चा बढ़ा दे। तो कोशिश हमेशा यही करनी चाहिए कि खर्चा कम से कम हो, तो ऐसी किसी चीज़ का यूज़ मत करना, खासकर पुरानी गाड़ी में। नई गाड़ी मतलब कुछ साल पुरानी गाड़ी में आप ये चीज़ कर सकते हैं, बट ज़्यादा पुरानी गाड़ी में Flush का यूज़ मत करना। और एक चीज़ और होती है, जब कभी भी आपको अपनी कार में coolant को Flush करना होता है, Flush मतलब मैं सादे पानी से Flush की बात कर रहा हूँ, तो उसके लिए आपके पास दो तरीके होते हैं, या तो आप थर्मोस्टेट वाल्व को निकाल के कीजिए या फिर थर्मोस्टेट वाल्व के साथ कीजिए। देखिए थर्मोस्टेट वाल्व के साथ आप करेंगे तो आपको कुछ देर वेट करना पड़ता है coolant के गर्म होने के बाद वाल्व के खुलने का, लेकिन अगर आप थर्मोस्टेट वाल्व निकाल देते हैं तो आप डायरेक्टली थोड़ी देर चलाकर उसको Flush आउट कर सकते हैं। ये प्रोसेस आप तब तक कर सकते हैं जब तक आपकी गाड़ी के कूलिंग सिस्टम से क्लीन वाटर आने ना लगे। तो जिस गाड़ी की मैं अभी बात कर रहा हूँ वो LPG है, तो उसमें आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर heater core इस तरीके से एक लंबी लाइन के थ्रू अटैच है। रीजन इसका क्या होता है, इसमें वेपोराइजर लगा होता है जिसको coolant की ज़रूरत होती है। Coolant मतलब हीट की ज़रूरत होती है, क्योंकि LPG होती है जो वो जम जाती है, तो LPG को जमने से बचाने के लिए इस तरीके से कूलिंग लाइन्स को उसमें अटैच किया होता है। तो एक लॉन्ग लाइन से जाती है, तो इसका डिसएडवांटेज ये रहता है कि इसका जो heater core है, क्योंकि लंबी होजेस के थ्रू गया है, तो heater core बार बार काम करना बंद कर देती है। रीजन यही रहता है कि वो जाम हो जाती है। तो इस गाड़ी में भी सेम है। और heater core के जाम होने का एक और रीज़न है कि अगर आपकी गाड़ी बहुत कम चल रही है, ज़्यादातर वो खड़ी रहती है, तो इस वजह से heater core चोक हो जाती है। और एक चीज़ और है, अगर आप पानी पानी का यूज़ कर रहे हैं, सादे पानी का, तो उसकी वजह से भी रस्टिंग हो जाती है। तो इस गाड़ी में मैंने हमेशा coolant का यूज़ किया, उसके बाद भी क्या कंडीशन है वो देखते हैं। और साथ ही टॉपअप के लिए मैंने इसमें हमेशा डिस्टिल्ड वाटर का यूज़ किया, उसके अलावा कुछ नहीं किया। रिकमेंडेड भी यही रहता है रस्टिंग से बचाने के लिए इंजन के पार्ट्स को, ठीक है। तो अभी फिलहाल हम देख लेते हैं इसके अंदर किस तरीके से काम कर रहा है। साथ ही जो मेरा मेन इंटेंशन है इसके heater core को साफ़ करना। लेकिन एक चीज़ मैं आपके साथ पहले क्लियर कर ले रहा हूँ, अगर आप ये वीडियो देख के अपनी कार की अगर heater core चोकड अप हो गई है, उनको आप साफ़ या उनको आप खोलने की कोशिश करते हैं और उस ड्यूरेशन में heater core लीक हो जाती है, तो ये भी एक चांस बना रहता है। देखिए होता है क्या, heater core पुरानी हो जाती है, अगर आप उसमें प्रेशर का यूज़ करते हैं तो कई बार चांसेस हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि हो ही जाएगा, लेकिन चांसेस हैं कि heater core लीक करने लग जाए। ऐसे में आपका सारा coolant गिरने लग जाएगा, तो आपको उसको या तो heater core रिप्लेस करानी पड़ेगी या फिर आपको उसको बाईपास करना पड़ेगा। लेकिन बाईपास भी आप कर सकते हैं, वो भी एक ईजी सोल्यूशन है, क्योंकि heater core वैसे तो काम कर भी नहीं है। तो इस गाड़ी में क्या करने वाला है, यहाँ पर जो आप ये hose pipe देख रहे हैं एल्बो के पास से कनेक्टेड है। यहाँ पर इससे कि जो एल्बो है, एल्बो के अंदर केस कनेक्टेड रहता है और वहाँ से एक लाइन जाती है heater core की तरफ। तो मैं क्या करूँगा, इसको भी निकालूंगा क्योंकि इसमें मुझे हल्का सा लीकेज लग रहा है ना, तो उसको भी दोबारा से सीलेंट लगा के मैं सही कर लूँगा। तो इसको सारा निकाल के करूँगा। उससे पहले मैं कर लेता हूँ इसमें coolant को पूरा ड्रेन कर लेता हूँ। देखिए कई रेडिएटर में ना coolant ड्रेन के लिए यहाँ पर प्लग दिया होता है, लेकिन इसमें नहीं है, तो मैं इसको जो होज है इसको निकाल लूँगा। और कोशिश मैं इस Video में करूँगा कि मैं आपके साथ रॉ फुटेज शेयर करूँ, ज़्यादा उसमें एडिटिंग ना करूँ, प्रोसेस को फॉलो करें तो आपको दिक्कत ना हो, नहीं तो एडिट करके कई चीज़ें छूट जाती है। तो आप कोशिश करना कि आप ये Video पूरा देखें, आपके बहुत काम में आएगा, ठीक है। तो जो होजेस होती है ना, स्टिक हो जाती है कुछ इस तरीके से, तो उसको निकाल लेंगे। और ये चीज़ आपको तब करनी है जब आपकी गाड़ी पूरी तरीके से ठंडी हो, गर्म गाड़ी में ये चीज़ मत करना और गाड़ी को फ्लैट सरफेस में खड़ी कर लेना। तो इसमें जितना भी coolant मैं सारा ड्रेन कर लूँगा, साथ ही मैंने इसका जो प्रेशर कैप होता है वो मैंने ऑलरेडी ढीला करके रखा हुआ है। उससे क्या होता है ना, प्रेशर जनरेट हो जाता है तो पूरा coolant ड्रेन आउट नहीं हो पाता, ठीक है। तो उसके बाद मैं क्या, उसके बाद मैं ये जितनी भी सारी होजेज है ना सारी निकाल लेता हूँ। यहाँ पर से एल्बो, उसके अंदर केस हो गया और थर्मोस्टेट वाल्व है वो सब निकाल लेता हूँ। और फिलहाल मैं आपको coolant की कंडीशन दिखा देता हूँ। आपको कंडीशन देख कर लग रहा होगा coolant अच्छी कंडीशन में, लेकिन अभी इसको एक दो बार Flush करेंगे, इसके अंदर की कंडीशन में मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए इसके अंदर बारीक से पार्टिकल्स हैं जो कि रस्ट के पार्टिकल्स होते हैं, और ये इसका थर्मोस्टेट वाल्व मैंने निकाल लिया है। तो मैं इस थर्मोस्टेट वाल्व को निकाल के जो इसमें एल्बो है उसको लगा लूँगा, जिससे क्या होगा मुझे गाड़ी के गर्म होने का वेट नहीं करना पड़ेगा। तो इसके बिना देखिए मैंने इसको फिट कर लिया। होस को मैं दोबारा से लगा लेता हूँ, जितनी होजेस हैं। इस होस के अंदर भी देखिए आप कितनी सारी इसमें रस्टिंग है, तो मुझे साफ़ करनी ही पड़ेगी। मैं सोच रहा था कि मैंने इसमें हमेशा coolant का ही यूज़ किया है तो इसके अंदर इस टाइप की रस्टिंग नहीं मिलेगी, लेकिन आपको दिखाई देता हूँ इसमें कितनी सारी रस्टिंग है। तो आप सोचिए अगर आप डायरेक्ट पानी का यूज़ करते हैं तो आपकी गाड़ी की कूलिंग लाइन्स की क्या हाल होंगे, ठीक है। तो इसको आप इस तरीके से प्रेस भी करेंगे ना होजेस को, तो जो पार्टिकल्स होने जो पार्टिकल्स होते हैं रस्ट के वो टूटने लग जाते हैं। तो उससे पहले मैं ये होस को क्लीन कर लेता हूँ अच्छे से पानी से। पानी के और चीज़ का भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसको आपको बाद में साफ़ कर लेना होता है, ठीक है। तो इसको पूरा मैं अच्छे से क्लीन कर लेता हूँ वाटर के थोड़ा बहुत प्रेशर से, और इसको इस तरीके से आप हिलाएंगे एक तरफ से आप बंद करके, तो उसके अंदर से अच्छी खासे अमाउंट में आपको रस्ट बाहर आती हुई नजर आएगी, ठीक है। उसके बाद और एक चीज़ और, इसको इस तरीके से प्रेस करेंगे तो जो रस्ट के पार्टिकल्स हैं वो टूट कर बाहर आने लगेंगे। बहुत आसान सी प्रोसेस है, बट कर लेना, टाइम कंज्यूमिंग है, टाइम ज़्यादा लगेगा, लेकिन जितना ज़्यादा मेहनत करेंगे उतना अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा, आपकी गाड़ी में उतनी अच्छी कूलिंग होगी। तो इसको अच्छे से मैं धो लेता हूँ, साफ़ कर लेता हूँ, उसके बाद दोबारा से इसको इंस्टॉल करूँगा। और उसके बाद देखिए यहाँ यहाँ पर मैंने इसको दोबारा से इंस्टॉल कर लिया। अब मैं इसमें क्या करूँगा, सादा पानी भरूँगा, लेकिन उसको मैं बाद में किस तरीके से Flush करूँगा वो मैं आपको बता देता हूँ। तो अभी मैं इसमें सादा पानी डाल लेता हूँ और इसको देखिए थर्मोस्टेट वाल्व मैंने निकाला है, तो मुझे गाड़ी को ज़्यादा देर स्टार्ट छोड़ने की ज़रूरत नहीं है। ये डायरेक्टली ही गाड़ी के कूलिंग सिस्टम के साथ घूमने लग जाएगा जैसे ही हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो अब मैं गाड़ी को स्टार्ट कर लेता हूँ, बाकी ये भी एयर फिल्टर भी लगा लिया। अब गाड़ी को स्टार्ट करके थोड़ी देर छोड़ूंगा, ज़्यादा देर नहीं।
नॉर्म हार्डली चार पाँच मिनट इतने में काम हो जाएगा। थर्मोस्टेट वाल्व मैंने निकाल लगा है, मैं आपको साथ रिपीट कर, अगर ये वाल्व लगा होता तो इसके खुलने का वेट करना पड़ता, इसलिए हमें गाड़ी ज़्यादा देर स्टार्ट करनी पड़ती। तो अब मैं गाड़ी को थोड़ी देर स्टार्ट करके छोड़ दूँगा, ठीक है। तब गाड़ी को बंद कर लेता हूँ। चार पाँच मिनट मैंने चला लिया हार्डली, ज़्यादा इसको चलाने की आपको ज़रूरत भी नहीं है। तो अब क्या करना है, आपको गाड़ी के ठंडे होने का वेट करना है और उसके बाद जो हमने पानी इसमें डाला था उसको ड्रेन कर लेना है। ये प्रोसेस आपको तब तक रिपीट करनी है जब तक आप रिपीट करना चाहें, जब तक कि साफ पानी उससे आने नहीं लग जाता, ठीक है। तो इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए coolant का कलर तो आपको दिखेगा ही दिखेगा, आप कितने बार भी Flush कर लें, आपको बहुत बार उसको Flush करना पड़ेगा। लेकिन मेन चीज़ ये है, इसमें ज़्यादा रस के पार्टिकल्स या फिर ब्लैक ब्लैक अगर आपको दिखता है तो आपको और ज़्यादा साफ़ करना पड़ेगा। तो इसको मैं कर लेता हूँ, ये प्रोसेस मैं रिपीट नहीं कर रहा हूँ बार बार, खाली ये ऑलरेडी मैंने इस पर वीडियो डाला हुआ है। मेन जो मेरा आज का फोकस है ये रहेगा heater core पर, आप ज़रूर देखना चाहें तो इस पार्ट को आप स्किप भी कर सकते हैं। तो अब मैंने तो अब मैं फ़िलहाल रेडिएटर को साफ़ कर लेता हूँ। उसके लिए मैंने एक पानी का पाइप लगाया। देखिए आपको ज़्यादा तेज़ फोर्स के साथ नहीं करना, ये रेडिएटर को आपके ख़राब कर देगा। ये ग्रेविटी, ये ना छत की टैंकी से लगा हुआ है, उसी के ग्रेविटी के फोर्स से आ रहा है। देखिए इतना ज़्यादा इसमें फोर्स भी नहीं है। तो इसको अच्छे से यहाँ पर जितना हो सके रेडिएटर को ऊपर से क्लीन कर लेता हूँ। मैंने इसको इंजन के साथ कनेक्ट नहीं करा है, ठीक है, खाली मैं रेडिएटर को ही साफ़ कर रहा हूँ। और अब मैं इसको कनेक्ट करूँगा। अब जो मेन पार्ट है वो आप देखिए, इसको मैं कनेक्ट करूँगा यहाँ पर heater core की होजेस के थ्रू। देखिए डायरेक्ट हीटर की डायरेक्ट heater core पर अटैच नहीं करना चाहता मैं। इसमें आप पहले प्रेशर देख लीजिए कितना आ रहा है, ज़्यादा आपको प्रेशर के साथ यूज़ नहीं करना है। तो इसको मैं अभी इस तरफ से कनेक्ट कर लेता हूँ हीटर होजेस पे, ठीक है। और उसके बाद मैं पानी का जो प्रेशर चेक कर लूँगा, अगर ज़्यादा कम है तो काम करेगा नहीं, थोड़ा बहुत बढ़ा लूँगा, ज़्यादा नहीं बढ़ाऊँगा। तो आप वेट करिए यहाँ पर पानी के आने का। अब मैंने इसको ना होज़ के थ्रू इसलिए कनेक्ट करा है, देखिए होज़ भी चोक हो जाती है, होज़ भी बंद हो जाती है, क्योंकि वेपोराइज़र के थ्रू पास होते हैं, पाइप बहुत ज़्यादा पतला होता है LPG वाला, तो वो चोक हो जाता है गाड़ी जब कम चलती है इस वजह से। और आपकी गाड़ी में LPG नहीं है तो आप डायरेक्टली इसको heater core पे भी अटैच कर सकते हैं, बट आपको फोर्स, जो पानी का जो फोर्स है ना, जो प्रेशर है बहुत कम रखना, नहीं तो आपकी heater core को फाड़ देगा, डैमेज कर देगा, ज़्यादा प्रेशर से करेंगे। प्रेशर वॉशर का तो यूज़ बिल्कुल करना ही मत, ठीक है। तो जिन जिन लोगों की LPG वाली गाड़ी है वो इस तरीके से कर सकते हैं। डायरेक्ट heater core पर अटैच मत कीजिएगा, जो उसके होज जा रहे हैं, पाइप जा रहे हैं, उनके थ्रू अटैच कीजिएगा। तो एक तरफ से देख देखिए ये अब साफ पानी आने लग गया, और ये वीडियो को मैं ज़्यादा कट नहीं कर रहा हूँ। तो देखिए एक तरफ से साफ़ पानी ऑलमोस्ट आने लग गया, साफ़ पानी। अब क्या करना है, इस चीज़ को रिपीट कर लेना। आप चाहें तो दूसरी तरफ से भी रिपीट कर सकते हैं, दोनों ही तरीकों में काम अप, आपका पूरा ही होगा, ठीक है। तो, तो दूसरी तरफ से मैंने कनेक्ट कर दिया, अब आपको उसका रिजल्ट दिखाता हूँ। तो देखिए कितना इससे जंक निकल रहा है। तो सोचिए कितना सारा ये इकट्ठा होगा हीटर को, heater core के अंदर, वो लाइन के अंदर। तो सोचिए गाड़ी के अंदर हीट कैसे मिलती है आपको। और साथ ही कई लोग बोलते हैं कि इससे इंजन सीज भी होने के चांसेस रहते हैं, बट आप इसमें देखें ना कितना ज़्यादा भरा पड़ा है रस्टिंग से। गाड़ी की कूलिंग पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बट हाँ आपको हीट नहीं मिलेगी cabin में जब भी आप heater का यूज़ करना चाहेंगे तो, क्योंकि heater तक तो coolant सप्लाई ही नहीं हो रहा है, सारा तो यहाँ जमा पड़ा है, होगा भी कैसे इस इतनी रस्टिंग के बाद। तो इसको थोड़ी देर छोड़ देते हैं जब तक साफ़ पानी ना आने लग जाए, ठीक है। अब इससे ऑलमोस्ट साफ़ पानी आने लग गया और प्रेशर आप देख रहे हैं मैंने ज़्यादा नहीं रखा है, सिर्फ इतना रखा है जिससे कि वो heater core को खोल पाए। और एक चीज़ और है, साथ साथ में आपको अंदर भी चेक करते रहना है, अगर उससे कोई लीकेज हो रहा है इसका मतलब आपकी heater core डैमेज हो गई है, हो भी सकते हैं, चांसेस भी हैं heater core डैमेज होने के, तो इसको आप अपने रिस्क में कीजिएगा कि ऐसा करने के बाद आपकी heater core फट भी सकती है और उससे coolant लीकेज हो सकता है जब आप गाड़ी चलाएं। तो ये चीज़ आप अपने रिस्क में कीजिएगा। और इसको मैं कनेक्ट कर लेता हूँ जो इसकी मेन वाटर लाइन है उसके साथ भी, और वो भी अगर उसके अंदर भी रस्टिंग है जहाँ तक मैंने चेक करा है तो उसको भी मैं एक बार इस पानी से Flush कर लूँगा, साफ़ पानी से, और आपके साथ मैं रिपीट कर रहा हूँ, मैं इसमें कोई Flush का यूज़ नहीं कर रहा हूँ। देखिए ये लाइन खुली हुई है, इससे साफ़ पानी ही आ रहा है, ठीक है। और इसके बाहर पे ना काफ़ी ज़्यादा तीखा बन जाता है, तीखी लाइनें तीखी हो जाती है, क्योंकि इनमें लगातार पानी कभी कोई यूज़ करता होगा तो उसे रस्टिंग होने लगा, इस वजह से लाइन डैमेज होकर तीखी हो जाती। तो इसको थोड़ी देर चलने देंगे। अब यहाँ से साफ़ पानी जब आने लग गया है अच्छी उसमें, तो आपको क्या करना है, और जगह आपको चेक कर लेना है। आपको ना पाइप को दबा कर देखना है चलते हुए पानी के साथ, उसके अंदर जितने भी पार्टिकल्स होंगे ना रस्टिंग के, वो टूटने लग जाएंगे। वो टूटेंगे तो रस्ट सारी पानी के फोर्स के साथ बाहर आ जाएगी। तो ये प्रोसेस आपको तब तक रिपीट करनी है जब तक आपकी गाड़ी के कूलिंग होजेस से जिस जिस किसी होस को आप साफ़ कर रहे हैं वहाँ से साफ़ पानी ना आने लग जाए। ये हो जाता है। उसके बाद आपको क्या करना है, होस को दोबारा कनेक्ट कर लेना है जहाँ पर जगह पर लगती है। उसके बाद हमें क्या करना है, इसका मेन जो coolant रिजर्वायर है उसको भी क्लीन करना है। उसको निकाल लेता हूँ, उसकी कंडीशन आपको दिखाता हूँ। उससे पहले आप ये देखिए, ये सारा निकला है आपकी गाड़ी के heater core से भी कह सकते हैं, heater core की hose pipe से भी कह सकते हैं। तो सोचिए किस तरीके से इसके अंदर जमा हुआ था, तो आपको मिलती भी कैसे। और एक चीज़ और दिखा देता हूँ, इसका आप ड्रेन कर लेते हैं इसका रिजर्वायर को, उसके बाद उसके अंदर की कंडीशन मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए इसमें भी सारी रस्टिंग, और ये सारी रस्टिंग तब है जब इस गाड़ी में लगातार coolant का ही यूज़ हुआ है। टॉप अप करने के लिए सिर्फ बैटरी वाटर का यूज़ मैंने किया था, उसके अलावा मैंने पानी का यूज़ में किया ही नहीं। सोचिए जो लोग पानी का यूज़ करते हैं वो उनकी गाड़ी के कूलिंग सिस्टम, ये देखिए कितना इससे निकला, क्या हालत हुई रहती है। तो मैंने इसको अच्छे से साफ़ कर लिया है और साथ ही जो इसका प्रेशर कैप है वो भी मैंने साफ़ कर लिया और बाकी पाइप्स आपको चेक कर लिए हैं। तो ये सब हो जाने के बाद मैंने पाइप दोबारा से अटैच कर लिया और उसके साथ अब मैं क्या करूँगा, अब मैं इसमें डालूंगा जो बैटरी का डिस्टिल्ड वाटर है वो उससे Flush कर लूँगा, ताकि एक जो चांसेस होते हैं ना रस्टिंग के वो कम हो जाए। जितना भी पानी से मैंने इसको Flush करा था वो सारा ड्रेन आउट यहाँ पर हो जाए। तो इसको करने के बाद गाड़ी स्टार्ट कर लेता हूँ। थोड़ी देर गाड़ी ऑन ही रखूँगा, ज़्यादा देर नहीं, क्योंकि थर्मोस्टेट वॉल्व निकला हुआ है तो पूरी लाइन में खुद ही सर्कुलेट होने लग जाएगा। और आपको ये चीज़ ऐसे चेक कर लेनी ना, कि coolant या पानी अच्छे से घूम रहा है नहीं घूम रहा है। आपको लाइन को चेक करना है, लाइन गर्म हो रही है तो इसका मतलब coolant की सप्लाई वहाँ से चालू हो गई। कई बार लाइन ब्लॉक हो जाती है जिस वजह से गाड़ी ओवर हीट भी होने लग जाती है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको Flush आउट कर लिया और जैसे मैंने आपको बोला, आप ये आप पे डिपेंड करता है आपकी गाड़ी से कितना ज़्यादा रश निकल रहा है Cooling line से, उसके अकॉर्डिंग आप अपनी गाड़ी को दोबारा से क्लीन कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही आपको ये प्रोसेस रिपीट करने के बाद आपकी गाड़ी के cabin के अंदर आपको देखना है अंदर कहीं कोई लीकेज तो आपको नहीं दिख रहा है। अगर कोई लीकेज दिख रहा है तो that means जैसा जैसा मैंने आपको बोला heater core डैमेज है, चांसेस भी उसके हैं। तो उसके बाद मैं ये सब दोबारा से फिट कर लिया है, जितने भी उसमें पाइप्स थे, hose pipe, वो सब मैंने लगा लिए, ठीक है। और उसके साथ ही थर्मोस्टेट वाल्व और जितने होस पाइप्स और ये सब लगा लिए, रिजर्वायर भी दोबारा फिट कर लिया। पहले मैंने इसमें जो गैस्केट लगाई थी ना, इससे लीकेज हो रहा था, शायद जो भी है अच्छे से नहीं लगी होगी, जो भी रीज़न होगा। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, इसमें मैंने अभी गैस्केट लगा ली है। अब मैं इसको छोड़ूंगा दो तीन घंटे छोड़ूंगा, जितनी देर में जो मौका मिलेगा उतना छोड़ूंगा। उससे क्या होगा, ये जो गैस्केट है अच्छे से सूख जाएगी और अपना काम अच्छे से करेगी। ये चीज़ मैंने कहीं पढ़ी भी थी, शायद एक गैस्केट के मैनुअल में ही पढ़ा था कि अगर आप रबर गैस्केट का यूज़ करें तो उसको थोड़ी देर लगा दीजिए, छोड़ दीजिए, उसके बाद उसको टाइट कीजिए। खैर वैसा तो मैंने नहीं किया, टाइट तो मैंने इसको डायरेक्ट ही कर दिया, लेकिन मैं इसको सूखने के लिए थोड़ा टाइम दूंगा, उसके बाद इसमें दोबारा से coolant को फिल करूँगा। जो मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ वो है थ्री बॉन्ड। ये देखिए बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। इसका एक एडवांटेज ये रहता है ना कि अगर यूज़ करने के बाद आप इसको बंद करके रख दें तो सूखता नहीं है, जैसे और जो होते हैं वो सूख जाते हैं ना, ये सूखता नहीं है। और देखिए इससे कितना ज़्यादा ये निकला है, तो आप सोच सकते हैं कि आपकी गाड़ी के अंदर ये सब चल रहा होगा। ये फर्श पे तक चिपक चुका है, तो सोचिए गाड़ी की Cooling लाइंस का क्या हाल करता है अगर ये ऐसे लगातार चलते रहता। तो यही रीज़न है कि आपकी गाड़ी ओवर हीट होती है, heater core काम नहीं कर पाता, कूलिंग सिस्टम अच्छे से काम नहीं कर पाता। अब करे भी तो कैसे, इतना सारा जंक उसके अंदर चल रहा है। सोचिए फर्श पे चिपक चुका है इतने खतरनाक ढंग से, तो गाड़ी की Cooling लाइंस को किस कदर ये डैमेज कर रहा होता, ठीक है। तो इसीलिए आपको अपनी गाड़ी के कूलिंग सिस्टम पर ध्यान देते रहना चाहिए, ठीक है। तो इसको अब दो घंटे, करीब दो क्या तीन घंटे मैंने इसको रख लिया है। अच्छा खासा देखिए यहाँ पर रबर टाइप बन गया, पूरा अच्छे से सूख गया है। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ये लीक नहीं करेगा जैसे कि पहले कर रहा था। कई बार क्या होता है ना, आपको ज़्यादा सीलेंट कई चीज़ों पर लगाना पड़ता है, कई तो थोड़े बहुत में ही हो जाता है। तो अब क्या करना है, इसमें दोबारा से हमें coolant को रिफिल कर लेना है। Coolant रिफिल करने का तरीका बहुत आसान है, मैं आपको बताऊँगा किस तरीके से। तो यहाँ पर जो मैं coolant को रिफिल कर रहा हूँ ना, थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर लेता हूँ। अब इसमें क्या है, मेरे समझ में इसमें लिखा नहीं है कहीं ये प्री मिक्सड है या फिर इसके साथ वाटर भी ऐड करना है। तो थोड़ा बहुत मैं इसमें बहुत कम इसमें क्या करूँगा, बैटरी वाटर का जो डिस्टिल वाटर है उसको भी इसमें यूज़ कर लूँगा, ठीक है। तो फ़िलहाल मैं जितना हो सकता है coolant का ही फिल कर रहा हूँ। वैसे ज़्यादा गाढ़ा नहीं, इसको देख कर पता लग जाता है इसमें ऑलरेडी ये प्री मिक्स ही है, जो भी है, फर्स्ट टाइम इसको यूज़ करना। देखिए एक तरीका मैं आपको बता देता हूँ, आपको क्या करना है, Coolant फिल करने के बाद आपको इसकी जो लोअर होज है उसको प्रेस करना है। इससे जितनी भी इसके अंदर एयर ट्रैप होगी ना वो सारी निकल जाएगी। और बाकी आपको गाड़ी स्टार्ट करने के बाद दोबारा से इसको टॉप अप करना है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो इसको इस तरीके से थोड़ा बहुत मैं डिस्टिल्ड वाटर का भी इसमें यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसको आपको सेम वही प्रोसेस करनी है। Coolant अगर वैसे गाड़ी स्टार्ट करके भी कई लोग करते हैं, बट ये एक सेफ तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। आपको क्या करना है, coolant को फिल करना है और जो लोअर होज है उसको प्रेस करते दबाते रहेंगे तो जितनी भी एयर पॉकेट, जितनी भी एयर होगी ना वो बाहर आने लग जाएगी।
और आप इसमें दोबारा से coolant को रिफिल कर सकते हैं। ये प्रोसेस आपको तब तक करते रहनी जब तक कि इसमें पूरी तरीके से जो एयर बबल्स हैं वो आने बंद ना हो जाए। उसके बाद आपको क्या करना है, रिजर्वायर को भी फिल करना है। देखिए मैं निकाल के कर रहा हूँ, खाली coolant स्पिल होता है फिर वेस्टेज अच्छा नहीं लगता, तो इसको इसकी जो मैक्स लिमिट तक थी वहाँ तक भर के मैंने दोबारा से लगा लिया है। और इसके बाद इसका जो कैप है उसको भी आपको लगा लेना है, ठीक है। आपको चेक कर लेना है कि कैप में कोई रस्टिंग या ब्लॉकेज तो नहीं है। अगर कैप का पाइप, अगर जो पाइप है वो अगर डैमेज है तो उसको भी आपको रिप्लेस कर लेना है। सेम प्रोसेस आपको दोबारा करनी है coolant को रिफिल करने के लिए। जब तक उससे एयर निकल रही है तब तक आपको ये प्रोसेस रिपीट करते रहनी है। को तब तक लगातार रिपीट करते रहना है जब तक कि उसके अंदर से एयर बबल्स आने बंद ना हो जाए। उसके सेम वही करना है, रिपीट करनी है प्रोसेस, coolant फिल करना है, रिपीट करनी है प्रोसेस, coolant फिल करना है। और जब वो बिल्कुल ही जाना बंद हो जाए फिर आपको आपकी गाड़ी स्टार्ट कर लेनी है, ठीक है। और गाड़ी स्टार्ट करने के बाद जब आप गाड़ी चला लेते हैं, थोड़ा बहुत स्टार्ट कर लेते हैं, उसके बाद ना coolant का लेवल डाउन जाता है, फिर आपको टॉप अप कर लेना। तो आप क्या करते हैं, गाड़ी स्टार्ट कर लेते हैं। गाड़ी अपनी स्टार्ट हो गई है, कैप भी बंद है। अब आपको मेन चीज़ चेक करनी है लीकेज का। कभी भी आप इस तरीके का कोई काम करते हैं ना गाड़ी में तो लीकेज ज़रूर चेक कीजिए, क्योंकि बाद अभी आप चेक नहीं करेंगे, बाद में चेक करेंगे तो फिर आपकी गाड़ी में अगर कोई लीकेज हो तो फिर वो आपके लिए दिक्कत दे सकता है, क्योंकि ये जो फ्लूइड्स होते हैं ना लीक कर जाएँ तो बड़ी दिक्कत हो जाती है। देखिए अब इससे कोई लीकेज नहीं है, पहले यहाँ पर लीकेज हो रहा था, गैस्केट पेपर गैस्केट लगने के बाद भी लीकेज कर रहा था, सीलेंट भी लगा था फिर भी लीकेज कर रहा था। होता है कई बार मैटिंग पॉइंट्स अच्छे से, जो मैटिंग सरफेस होती है अच्छे से नहीं उसमें रहती है तो कई बार लीकेज करने लग जाता है। तो सारे जितने भी मैंने कनेक्ट कनेक्टर्स यहाँ पे लगाए सबको मैं सबका एक बार लीकेज चेक करूँगा। ये जो लोअर होज है रेडिएटर की, यहाँ पर भी आपको चेक कर लेना है। तो इसमें मैं भी इंश्योर हो गया, फिलहाल के लिए कोई लीकेज नहीं है, लेकिन ये नहीं होता है, कई बार क्या होता है गाड़ी हीटअप होने के बाद भी लीकेज हो, होने लग जाता है। तो ठीक, तो अब मैं गाड़ी को कुछ देर स्टार्ट छोड़ूंगा, तब तक छोड़ूंगा जब तक कि उसका फ़ैन काम ना करने लग जाए। इससे मेरे को एक मतलब अभी यहाँ पर मैं इंश्योर हो जाऊँगा ना कि हमारी गाड़ी का कूलिंग सिस्टम अच्छे से काम कर रहा है। तो ये चीज़ आपको, ये भी चीज़ आपको करनी चाहिए जब कभी आप गाड़ी में इस तरीके का कोई काम करते हैं तो फ़ैन के ऑन होने का वेट कीजिए, गाड़ी की कूलिंग की जो सुई होती है उसको देखिए कहीं ओवर हीट तो नहीं हो रही, ठीक है। तो अभी यहाँ पर देखिए, अगर मैं आपको हीटर की बात करूँ तो अभी गाड़ी मैंने अभी रिसेंटली स्टार्ट ही करी है, थोड़ा बहुत टेम्परेचर इसका राइज होने भी लग गया है। तो अब मेरे को यहाँ पर चेक कर लेना है इसका हीटर। देखिए यहाँ पर हीटर की मेरे को अच्छी हवा आने लग गई है, पहले बिल्कुल भी गर्म हवा से नहीं आई थी, बहुत कम आती है थोड़ा बहुत। अब वो पाइपों में coolant रहता होगा, गर्म coolant जैसे जैसे हो रहा है तो वो उसी को आगे थ्रो करता था cabin में, बट जितनी आनी चाहिए थी उतनी नहीं थी, बट अब अच्छी आ रही है। और साथ ही जो मेन चीज़ है आपको गाड़ी के cabin में चेक कर लें जहाँ से heater core लगी होती है इधर डैशबोर्ड के अंदर, वहाँ कोई लीकेज तो नहीं है। जैसा मैंने आपको बोला चांसेस रहते हैं heater core डैमेज हो जाए या फिर फट जाए अगर हम उसको Flush करते हैं, क्योंकि पुरानी हो जाती है, और साथ ही अगर उसमें आप गलत प्रेशर का यूज़ करें तो, ठीक है। तो फिलहाल के लिए गाड़ी अब अपने टेम्परेचर पर पहुंच चुकी है। अब यहाँ पर मैं हीटर को दोबारा से चेक कर लूँगा। तो मुझे हीटर की एक अच्छी हवा मिल रही है जितनी नॉर्मली नई गाड़ियों में आती है। देखिए नई पुरानी गाड़ी का यहाँ पर कोई सीन नहीं होता है। गाड़ी का अगर कूलिंग सिस्टम, गाड़ी के पार्ट्स अच्छे से काम कर रहे हैं तो आपका काम अच्छे से होते रहता है गाड़ी में, नॉर्मल सी प्रोसेस है। दोबारा से आपको चेक कर लेना है, कोई किसी तरीके का लीकेज तो नहीं है। जैसे मैंने आपको बोला गाड़ी गर्म होने के बाद भी गाड़ी से लीकेज होने लग जाते हैं, तो यहाँ पर कोई लीकेज नहीं है। फ़ैन चलने का मुझे यहाँ पर वेट कर रहा था, देखिए फ़ैन हमारा चलने लग गया अच्छे से, इसी का मैं वेट भी कर रहा था। दो चार बार इसको मैं चला लूँगा अच्छे से और गाड़ी को मैं अच्छी देर, काफ़ी देर स्टार्ट करके यहाँ पर छोड़ूंगा ताकि मैं इंश्योर हो जाऊँ गाड़ी में कोई ओवर हीटिंग की प्रॉब्लम नहीं है, गाड़ी अपना काम अच्छे से कर रही है। साथ ही मैं heater को भी यहाँ पर बीच बीच में चला कर चेक कर रहा हूँ, ये चीज़ इंश्योर करने के लिए कि अगर उस heater की होज़ में, देखिए फ़ैन यहाँ पर दोबारा से चलने लग गया, ठीक है, तो heater की होज़ में अगर कोई भी ब्लॉकेज के पार्ट्स रह जाते हैं उसको दोबारा ब्लॉक तो नहीं कर रहे हैं। तो ये चीज़ इंश्योर करना मैं अपनी तरफ से कर रहा हूँ, आप टाइम देकर अपनी गाड़ी में अगर इस तरीके का काम करते हैं तो आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ़िलहाल के लिए heater अच्छे से काम कर रहा है, गाड़ी में कोई लीकेज भी नहीं है। जहाँ जहाँ भी कनेक्टर्स लगाए, जहाँ जहाँ पर मैंने दोबारा से इसको फिट किया है वहाँ पर, और साथ ही गाड़ी के अंदर cabin में भी कोई लीकेज नहीं है। नहीं तो नॉर्मली क्या होता है, अगर गाड़ी के heater core लीक हो जाए तो cabin के अंदर आपको पता चल जाता है, coolant लीक होने लग जाता है। तो अभी फ़िलहाल गाड़ी अच्छे कंडीशन में काम कर रही है। और अगर मैं आपको टाइम की बात बताऊं कि कितना मेरे को टाइम लगा, तो देखिए मैंने इसको अच्छा खासा टाइम दिया है, क्योंकि अगर जल्दीबाजी में हम ये काम करते हैं तो काम अच्छे से हो नहीं पाता, सारी चीज़ें नहीं हो पाती है। तो, तो इस वजह से आप जब भी फ्री होते हैं तब इस काम को कीजिए, अच्छे से कीजिए, समझ के कीजिए, बहुत आसान है। तो आज की Video में इतना ही रखते हैं। तो Video अगर आपको अच्छा लगा तो आप Video को लाइक और Channel को subscribe कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट Video में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।